अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब? ठीक हैं। आज हम बना रहे हैं Italian Cauliflower Chicken। तो इसमें जो जो चीज़ें चाहिए बताती हूँ। मैंने ऑयल ले लिया है, इसमें two serving spoon, table spoon, और इसमें चिकन चला जाएगा। मैंने 800 ग्राम इसमें चिकन लिया है, उसको हम डाल के इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। फ्राई आपने ऐसे करना है कि इसका जो चिकन का कलर है वो चेंज हो जाए और ये ब्राउन हो जाए और फ्राई करने में भी गल जाएगा। अब इसमें हम इसमें सॉल्ट डाल देते हैं। सॉल्ट आप अपने हिसाब से डालें जितना आपने खाना है। मैंने टू टीस्पून डाला है और इसको उसमें ही पानी, क्योंकि हमने सॉल्ट डाला है तो वो पानी छोड़ता है, तो इसलिए इसको और फ्राई कर लेते हैं। और इसमें गार्लिक, चॉप्ड गार्लिक डाला है हमने टू टेबल स्पून। तो गार्लिक डाल के दो मिनट फ्राई करें। फ्राई करने के बाद जी इसके अंदर हम प्याज डाल देते हैं। मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज हैं, मैं वो काट लिए हैं इस तरीके से, और उसको डाल के हम दो मिनट इसमें सौते करेंगे। अब हम इसमें मैदा ले लिया है हमने थ्री टेबल स्पून मैदा डाल देते हैं। मैदा डालने के बाद इसको हम भून लेते हैं। जैसे हम वाइट सॉस बनाते हैं उसमें भी डालते हैं, इसी तरीके से आपने मैदा डाल के भूनना है। और जैसे आपको खुशबू आने लगे मैदे की भुनने की, तो इसमें मैंने डाल दिया है वन टेबल स्पून इसमें चिकन पाउडर डाल दिया और वन टेबल स्पून ब्लैक पेपर डाल दिया। अगर आप इसमें चिकन पाउडर नहीं है तो चिकन की क्यूब्स होती हैं वो डाल दें। फिर नमक कम डालिएगा, सॉल्ट को फिर रोक के डालिएगा क्योंकि उसमें भी क्यूब्स में सॉल्ट होता है। और गोभी ले लिए मैंने इसमें हाफ़ के जी आपने इसमें गोभी ले लेनी है, और वो आप पे डिपेंड करता है, गोभी ज़्यादा शौक़ से खाते हैं तो और ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें दूध ले लिया है मैंने एक से डेढ़ गिलास आप इसमें दूध डाल दें, फ्रेश मिल्क डाल दें या डब्बे का डाल दें, वो डाल के इसमें पानी डाल दिया है हमने, दो गिलास पानी है वो डाल के इसको मैं मिक्स कर देती हूँ। मिक्स करने के बाद इसको हम कवर करेंगे और इसको रख देते हैं बीस मिनट के लिए। मैंने रख दिया इसको स्लो फ्लेम पे। और ये देखें इस तरीके से जो गोभी है वो भी नरम हो गई है और सॉस भी गाढ़ी हो गई है। तो ये देखें इस तरीके से हो जाएगी। तो इसको हम जितना गाढ़ा हमें करना है, क्योंकि इसको मैंने बेक करना है बाद में, तो अब इसमें मैं डालती हूँ वन टीस्पून ओरिगानो और वन टीस्पून इसमें रोज़मेरी चले जाएगा। लास्ट में डालिएगा ये आप। और इसमें पासले ले लें, मैंने पासले डाला है, हरा धनिया, पासले नहीं है तो कोरिएंडर भी डाल सकते हैं, हरा धनिया और हरी प्याज डाल दी है थोड़ी। इधर जी हमने आधा किलो इसमें मैंने चेडर चीज़ ली है, हाफ़ के जी। इसमें से आधी हम इसमें डाल देंगे और आधी बाद में उसके ऊपर गार्निश में डालेंगे बेक करने के बाद। तो इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं।
ताकि जो आप इसमें मोज़रेला भी डाल सकते हैं, दोनों चीज़ भी डाल सकते हैं, मोज़रेला डाल लें, चेडर डाल लें, मिक्स डाल लें। तो इसको अब जितना गाढ़ा आपने थिक करना है इसको इसमें कर लेते हैं। तो ज़रा सी देर के लिए इसका पानी ड्राई करते हैं और जैसे हो जाए तो आपने इसका फ्लेम बंद कर देना है। और मैं डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ। ये जो बाकी चेडर चीज़ बची थी ये मैंने इसके ऊपर बाउल पे डाल ली है इसके ऊपर, और इसका लेवल बराबर कर देते हैं सारे को। अब इस पर हम डाल देते हैं, मैंने पासले डाल दिया है और दो मुट्ठी, और इस तरीके से ही मैंने थोड़ी ये डाल दी है ब्रोकली। ब्रोकली डाल दें। ब्रोकली डालने के बाद इसको भी सारे में लेवल कर देते हैं। हरी प्याज, थोड़ी हरी प्याज डाल दी है। प्रेस कर दें ताकि ये जब आप इसको बेक करेंगे तो सारा मिल जाए। ऊपर से आखिर में लास्ट में हम ओरिगानो डाल रहे हैं वन टीस्पून। और अगर आप सॉल्ट डालना चाहें तो ऊपर से ज़रा सा स्प्रिंकल कर दें सॉस, उसको सॉल्ट को। और जिसको बेक करने के लिए रख देते हैं ओवन में दस मिनट के लिए रखूँगी मैं, ताकि मुझे ऊपर से बस इसको बेक करना है ताकि चीज़ जितनी है वो मेल्ट हो जाए। तो इसको दस मिनट रखते हैं और फिर देखते हैं। दस मिनट बाद देखें, क्योंकि मैंने ऊपर की हीट दी हुई है इसमें, तो ये जितना चीज़ आपने देखनी है कि मेल्ट हो गई है सही अच्छी तरीके से, तो सही है जी। हमारी तो सारा हो गया सही, मेल्ट हो गई है। तो बस मैं अब इसको रखती हूँ इसी में दो मिनट और, और इसके बाद इसको क्लोज बंद कर देती हूँ। चलें, ये मैंने निकाल ली है उसमें से, देखें कैसे मज़े की बनी है, बहुत ही मज़े की बनी थी। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा इसे बॉयल पास्ता के साथ, ज़रूर इंजॉय करें बॉयल राइस के साथ। दुआओं में मुझे याद रखें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और जो नए लोग देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें चैनल को। तो मिलते हैं किसी और नई रेसिपी में। Thank you for watching the video. अल्लाह हाफिज़।